राजधानी लखनों में चोरों के वारदा दिन बादिन बढ़ती जा रही है इस पार चोरों ने एक बंद घर को अपना निशाना बनाया है ठाकुर गंज के नगरिये में रहने वाले रामकिश्न वर्मा के घर में हुई लगबख आठ से तस लाग की चोरों में परिवार वालों के होश उड़ा दिये हैं जिससे पूरा परिवार सत् सामान तितर भितर पाया सो नंबर पर सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने चानवीन की लेकिन पुलिस को कुछ समझ में नहीं आया तो रोग स्कॉर्ट की सहायता लिए परिवार वालों की माने तो सो ग्राम सोना चार सोने के अंग उठी तीन कुलों चांदी ल सब्सक्राइब करें तो वहां गया है सोड़े पार बिजयां वापास आगा है तो जो हम अंदर आए तो हमारे पुलिए सारे दर्वाजे के संटर लाकुत तो टूटी पड़ी है जब हम देखा कि सारे नीचे सब हमारा सब बहु के कमरे में जो जेवर वोगरा सब रख्था वह तो सब चला लिया चांदी हो यह दोड़ाई तीन क्लों जो लेडिशों की जो घर में यूज करने वादी पहले वोगरा होती है दो चैने तीन चैने हमारे रख्थी हुई है सारे नाकर हमारे सब तूटे पूड़े हैं सब तोटे गितने हैं जहां जावन सामा रख्था हुआ था वो तो तूटे पूड़ा हुए में सेव हमारा बचा है वही बुलिश के मुताबिक मामले की जाच की जा रही है और चंद ही चोरों की गिरफ्तारी की जाएगी कि यह थाना इस ठाकुर गंज में एक राम कृष्ण बर्मा जी है उन्हीं के घर में आज रात में चोरी हुई है जिसमें अभी उन्होंने एक्जेक्ट कुछ नहीं बताया कि कितना को चोरी हुई है बार गय थे पोई उनके घर में था नहीं बाहर घर में ताला लटक रह थ तो कुछ लोग आ करके दरवाजा तोड़े हैं और अंदर जा करके सामन दे ले ले हैं और इस अंदर में ठाने पर अभ्योग पंजी कृत कर लिया गया है विवेशन अपरारम कर दी गए हैं क्राहिम अस्थल कर निरिचल मेरे द्वारा और रुच्छा दिकारी द्वारा कर खटना के पास यही कहती है कि मामले का पुड़ासा किया जाए गार और चोरो को चल जेल पहले जाए लेकिन आखिर क्या कर रहा है कि पुलिस को बदमाशों और चोर नजन देना